A cliff and a tower are based on same ground level. इस तरीके का कोई एक क्वेश्चन किसी पेपर में गलत है, ये मुझे याद है, लेकिन फिर भी हम लोग चेक करते जाएँगे। क्लिफ एंड टावर, देखो एक क्लिफ है और एक टावर है, ग्राउंड लेवल पे है दोनों अभी, लेकिन हमें ये नहीं पता कि कौन सा बड़ा है कौन सा नहीं बड़ा, पहले स्टेटमेंट में नहीं बड़ा पता। बोल रहा from the top of the cliff 25 metre high the angle of elevation of top of the tower, ठीक है। तो इससे ये पता चल गया कि टावर ज्यादा बड़ा है, क्यों? क्योंकि क्लिफ जो है वो 25 मीटर की है और इसके टॉप से एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है टावर का। मतलब जब हम यहाँ पे भी खड़े हो जाते हैं तो भी हमें क्या करना पड़ता है, तो भी हमें एंगल ऑफ एलिवेशन बनाना पड़ता है। और एंगल ऑफ एलिवेशन कितना है उसका, the angle of the top of the tower with reference to horizontal is found to be equal to the angle of depression. मतलब ये एंगल जो हम बोल रहे हैं, ये एंगल ऑफ एलिवेशन जो है थीटा डिप्रेशन के इक्वल है। डिप्रेशन का मतलब जब हम इसका बॉटम का वो बनाते हैं ये, तो वो इसके इक्वल आता है, मतलब ये थीटा, तो इसका मतलब आ गया कि ये भी थीटा आ जाएगा, ठीक है। तो बोल रहा है कि बताओ टावर की हाइट कितनी होगी, 50, क्योंकि देखो 25 तो यही हो गई है, ध्यान से देखो ये राइट एंगल ट्राइंगल है, अगर ये 25 है ये थीटा, तो थीटा के सामने वाली लेंथ कितनी हो गई है, 25 हो गई है। ऑब्वियस सी बात है कि ये भी 25 हो गई होगी। और अगर हम बोलें कि ये ट्राइंगल जो ए बी सी है वो इस ए पी क्यू के लिए कैसा है, सेम सेम ट्राइंगल है, सिमिलर नहीं, कॉन्ग्रुएंट, सर्वांग सम हिंदी में बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं कॉन्ग्रुएंट, बिल्कुल। और वैसे तुम इक्वल भी बोलोगे तो भी चलेगा कि ये वाला जो ट्राइंगल है, क्योंकि थीटा 25 यहाँ दिख रहा है, थीटा तुम्हें यहाँ दिख रहा है 90 डिग्री यहाँ पे दिख रहा है, ये वाली साइड दोनों में कॉमन दिख रही है, तो कैसा हो गया? तो ये वाला अगर थीटा के सामने 25 है तो इधर थीटा के सामने भी कितना होगा, 25 होगा। तो अब ये क्या हो गया, 25 प्लस 25। अब देखो जैसे ये रेफरेंस फिगर वाले कुछ क्वेश्चन आते हैं, ये सिनर्जी में भी बहुत पूछे रेफरेंस फिगर वाले, जो देखने में हमें बहुत डर लगता है। मतलब जब पहली बार लास्ट टू लास्ट ईयर वाले बच्चे कर रहे थे तो वो बहुत ही डर रहे थे, अरे सर ये वाले क्वेश्चन करा दो, ये वाले क्वेश्चन करा दो। ये बेकार होते हैं, दो कौड़ी के क्वेश्चन होते हैं, इनमें कुछ नहीं होता, केवल ध्यान से इसकी ये लैंग्वेज पढ़ लो तो अपने आप खत्म हो जाता है क्वेश्चन। जैसे ये क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, आ, यहाँ पे लिखा हुआ है figure shows the number of passenger vehicles per thousand people for countries A to M. ये जो, ये जो नीचे लिखा हुआ है ना ये डेटा, ये ए बी सी डी, ये सब कंट्रीज हैं। और ये कंट्रीज कौन सी है, इन कंट्रीज में क्या हो रहा है, जैसे ए कंट्री में क्या है, यहाँ तक जा रहा है, ये क्या है, number of passenger vehicles per thousand people.
हजार लोगों में कितने लोगों पे पैसेंजर व्हीकल है। Which of the following countries has passenger vehicle per thousand people more than countries I and J but less than E and F? I और J से ज्यादा। अब देखो I और J से, ये है I और J, कलर मैं इधर दिखा देता हूँ, ये है, ये है I और J। ऑब्वियस सी बात है कि I और J से ज्यादा का मतलब क्या है, सीधा सीधा I से ज्यादा, क्योंकि I से ज्यादा होगा तो ऑफकोर्स J से ज्यादा होगा। I से ज्यादा मतलब एक लाइन तो हमने ये बना दी कि I से ज्यादा वाली लाइन, और किससे कम, A, किससे किससे, E और F, E और F, ये है E और F, इससे कम। तो सीधी सी बात है कि ये, ये अपना E वाला लिमिटिंग है, क्योंकि E से कम होगा तो ऑब्वियसली F से कम तो होगा ही होगा। तो अब यहाँ पे देख लो कौन सी कम, G आ रही है, H तो नीचे है, G, G, ओनली G, H जो है वो इससे नीचे है, I से नीचे है। I और J से ज्यादा का मतलब क्या है, I से ज्यादा, क्योंकि I से ज्यादा होगा तो J से ज्यादा अपने आप होगा, लेकिन तुम ये नहीं बोल सकते कि J से ज्यादा, क्यों? क्योंकि J से ज्यादा होगा तो हो सकता है I से कम हो, इसलिए H नहीं लेना है, सिर्फ G is the correct answer. Is that clear? केवल डेटा पकड़ना होता है यहाँ पे और क्वेश्चन अपने आप खत्म हो जाता है। ये देखो ये क्वेश्चन यहाँ पे लिखा हुआ है कि t equal to root over minus one, मतलब वो आयोटा वाली चीज दे दी है, आयोटा इमेजिनरी नंबर याद है ना, iota i, i equal to क्या आता था, root over minus one, I square करोगे तो क्या आएगा माइनस वन, आई क्यूब करोगे तो क्या आएगा minus I, I power four करोगे तो क्या आता था वन, ये सब यहीं से आता था। अब वो बोल रहा है कि multiplicative inverse of five minus I या फाइव माइनस टी, तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या हो जाएगा, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हो जाएगा one upon five minus T या आई जो भी लिखना हो। अब ऑप्शन में ऐसा तो कहीं कुछ लिखा है नहीं, या लिखा भी हुआ तो फाइव प्लस टी लिखा हुआ है, फाइव माइनस टी नहीं लिखा है। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे फाइव प्लस टी से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लेते हैं, तो इधर क्या आएगा फाइव प्लस टी तो रहेगा ही रहेगा, इधर क्या आएगा twenty five minus T square, तो ये आएगा फाइव प्लस टी और twenty five minus T square क्या हो जाएगा माइनस वन, तो प्लस वन बन जाएगा, तो बी ऑप्शन आ जाएगा five plus T divided by twenty. ऐसे क्वेश्चन imucet में लास्ट ईयर चार आए थे, ऐसे वाले क्वेश्चन एकदम जो बिल्कुल सीधे सीधे फॉर्मूला बेस थे। कौन सा मिरर इमेज के, कौन सा अपने उसके, एक second, reference figure among the four images ABCD, which of the following is not identical. Mirror image के आइडेंटिकल नहीं है, सी होगा, डी नहीं होगा, सी।
सी मिरर इमेज के आइडेंटिकल नहीं है। If the two sides of a triangle have length 5 and 6, the perimeter of the triangle could be which of the following? एक ट्रायंगल की दो साइड लेंथ दे दी है 5 और 6, तो बोल रहा है कि पेरीमीटर क्या हो सकती है, किसके बीच में क्या हो सकती है पेरीमीटर। हाँ, तो ट्रायंगल की एक थ्योरम होती है, क्या थ्योरम होती है? योग sum of two sides is always greater than the third one. अब दो साइड तो हमें ये दिख रही है 5 प्लस 6, इनका सम अगर हम देखेंगे तो always greater than the third one. Third one, third side को मैंने सी ले लिया है, तो जो थर्ड साइड है वो कैसी होगी, वो हमेशा 11 से तो छोटी ही रहेगी, ऑफ कोर्स 0 से तो बड़ी ही रहनी चाहिए, है ना? ये सुनो, अब पेरीमीटर का मतलब क्या होता है? Sum of all the three sides. अब मैंने क्या किया, ये जो 5 प्लस 6 था उसको यहाँ भी ऐड किया, उसको यहाँ भी ऐड किया और उसको यहाँ भी ऐड किया, तो ये क्या बन गया, पेरीमीटर बन गया। यही तो है सम ऑफ थ्री साइड्स, इसीलिए तो ऐड करवाया था। और इधर क्या बनेगा 22, और इधर क्या बनेगा 11। अब 11 से 22 के बीच में क्या लाई कर रहा है, 15 लाई कर रहा है, ठीक है। कैस्पियन सी लैंड लॉक्ड है, मैंने पहले भी करवाया है, हाँ वैसे, लेकिन फिर भी समझ लो क्वेश्चन बोल क्या रहा है, क्योंकि अगर इसके जैसा कोई क्वेश्चन आ गया तो आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि एक शिप जो है, शिप है storage tank to store fuel oil for 30 days, उसमें 30 दिन का फ्यूल भरा जा सकता है, मतलब इतना फ्यूल भर सकते हैं कि शिप 30 दिन तक चलेगा। Sea steaming at a stretch, she has to go for 50 days, 50 दिन के लिए जाना है। Sea steaming during which she can take fuel one more time, एक बार वो और भर सकता है, ठीक है। She starts on passage with a full fuel tank, पहले तो उसने 30 दिन का पूरा भरा ही हुआ है। Which of the following fueling option shall be adopted so that one complete one so that and completion and completion completion of 50 days passage she is left on with only 5 days extra fuel। मतलब 50 दिन कंप्लीट होने के बाद उसके पास 5 दिन का फ्यूल होना चाहिए। तो अब उसको कौन से दिन पे बीच में भरवा लेना चाहिए फ्यूल? 25वें दिन पे भरवा लेना चाहिए भाई, पहले 25 दिन चलेगा, 25 दिन चलने के बाद 5 दिन का फ्यूल बचेगा उसके पास, और 25वें पे ही भरवा लेगा तो फिर 30 दिन का हो गया, तो प-, बाकी के 25 दिन चलने के बाद 5 दिन का।
ए ऑप्शन करेक्ट है। ये देखो यहाँ पे अगर नंबर नहीं दिख रहे होंगे तो ये दिया हुआ है टू, ये दिया हुआ है थ्री और ये दिया हुआ है फोर, और ये है पॉइंट ए जहाँ से हमने दो टेंजेंट बना दिए हैं ये, और ये है पॉइंट बी जहाँ से अगेन मतलब इसी पॉइंट ए का टेंजेंट कंटिन्यू होकर के यहाँ आ गया। ये ये देखा जाए तो इन सर्कल जैसा बन गया, और ये है पॉइंट सी। तो ये दो है तो ऑब्वियसली ये भी दो होगा, क्योंकि होता क्या कि अगर बाहर किसी एक पॉइंट से हम टेंजेंट्स बनाते हैं तो इक्वल लेंथ की टेंजेंट बनती है। तो ये तीन है तो ये भी तीन होगा, और ये चार है तो ये भी चार होगा। अब तुम्हें क्या करना है, इन सबको ऐड कर देना, ठीक है। तो एटीन आ जाएगा इसका आंसर। अच्छा, अगर इसका एरिया पूछ लेता तो निकाल लेते तुम, अगर इसी ट्रायंगल का एरिया पूछ लेता कैसे, हेरोन्स फॉर्मूला लगाना। अब यहाँ पे ए का वैल्यू कितना आता सेवन, बी का वैल्यू कितना आता सिक्स और सी का वैल्यू आता फाइव, और सेमी पेरीमीटर कितना आता नाइन। पेरीमीटर तो तुम्हारे पास एटीन आ गया था ना। अब यहाँ पे हम क्या लगाते हैं, हेरोन्स फॉर्मूला और एरिया निकालते हैं। ये वो इंटरव्यू में भी पूछ सकता है तुमसे।